हेलो दोस्तों, देखिए आपको पता है कि जो अभी कोरोना के केसेस हैं वो कितने ज़्यादा तीव्रता से बढ़ रहे हैं। हर दिन जो केसेस आ रहे हैं वो आठ से नौ हज़ार केसेस आ रहे हैं। और इस हालत में हमारे देश के जो एचआरडी मिनिस्टर हैं और जो हमारे देश की गवर्नमेंट है, उन्होंने ये डिसाइड करा है कि बच्चों की एग्ज़ाम्स लें। किस तरह से हम ये सोच सकते हैं कि बच्चों की एग्ज़ाम्स हो सकती है, क्योंकि किसी भी तरह का किसी भी तरह की सेफ्टी उनके लिए प्रोवाइड नहीं कराई जा रही है। सिर्फ प्रोवाइड करा जा रहा है तो उनको सिर्फ एक डर और एक तरह से अनश्योरिटी, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं कि एग्ज़ाम वाले दिन उनके साथ क्या व्यवहार होने वाला है। कई लोग बोल रहे हैं कि थर्मल स्कैनिंग के थ्रू बच्चा का टेम्परेचर टेम्परेचर चेक किया जाएगा कि बच्चों का टेम्परेचर क्या है और उसी के बेसिस पे उनको आइसोलेट करा जाएगा। और अगर वहाँ पर उनका टेम्परेचर ज़्यादा आता है तो हो सकता है कि उनको एग्ज़ाम ना देने जाए और हो सकता है कि उनका वो साल बर्बाद हो जाए। तो आपको क्या लगता है कि ये सही डिसीजन है कि सिर्फ एक थर्मल स्कैनिंग के बेसिस पे आप किसी बच्चे का साल बर्बाद कर दो, और वहीं जो दूसरा बच्चा है हो सकता है कि वो कोरोना पॉजिटिव भी हो, फिर भी वो एग्ज़ाम दे सकता है क्योंकि उसका थर्मल स्कैनिंग में टेम्परेचर ज़्यादा नहीं आया, और हो सकता है कि वो जो है दूसरे आदमी को या फिर दूसरे स्टूडेंट्स को जो है फैला दे कोरोना इन्फेक्शन। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि ऐसा होना चाहिए, पर प्रैक्टिकली स्पीकिंग ऐसा हो सकता है, क्योंकि सोलह लाख से सत्रह लाख बच्चे जो एग्ज़ाम्स देने वाले हैं NEET का, और जेई मेन का भी काफ़ी सारे बच्चे लोग एग्ज़ाम देते हैं, ग्यारह से बारह लाख बच्चे जो एग्ज़ाम देंगे, और ट्वेल्थ के एग्ज़ाम्स होंगे, जेई मेन एग्ज़ाम्स होंगे, NEET के एग्ज़ाम्स होंगे। तो आपको क्या लगता है कि कभी भी ऐसी कोई सिचुएशन नहीं बनेगी जिसमें दो बच्चे आसपास आएंगे? कोई भी ऐसी सिचुएशन नहीं बनेगी जहाँ पर कि इन्फेक्शन स्प्रेड होगा? क्या आपको क्या लगता है इस बारे में? मैं सिर्फ आपसे राय लेना चाहता हूँ, मैं आपको डीमोटिवेट नहीं करना चाह रहा हूँ किसी भी तरह से, वरना फिर आप ऐसा बोलो कि आपको क्या मतलब है, आप ऐसे वीडियो क्यों बना रहे हैं। कई सारे लोग ऐसे कमेंट करते हैं कि आप ऐसे वीडियो क्यों बना रहे हैं। मेरे को आपको डीमोटिवेट करने का कोई भी आ, मेरे पास राइट नहीं है, और मैं आपको डीमोटिवेट करके मुझे क्या मिलने वाला है आप बताइए। ना तो मैं कोई सरकार गिरा सकता हूँ, मैं तो आपको बस एक चीज़ बता रहा हूँ कि हमारे सरकार की सोच क्या है, किस तरह से वहाँ पे जो बैठे हैं लोग वो भी समझदार हैं, मुझे पता है। पर आ, मैं यही कहना चाहता हूँ कि इस तरह के डिसीजंस लेने से पहले सरकार बच्चों की भी राय ले कि बच्चे क्या चाहते हैं एक्चुअल में, और बच्चे क्या अपनी सेफ्टी इतनी दाव पे लगा के अपना फ्यूचर बना सकते हैं। तो यही था एक शॉर्ट सा वीडियो दोस्तों, इसको आप नेगेटिव वे में मत लीजिएगा प्लीज़। अपनी तैयारी फुल तरह से लगा के आप करिए और मोटिवेट रहिए हमेशा और पढ़ाई करते रहिए, क्योंकि ये सब चीज़ें चलती रहेगी। अब कोरोना वायरस आ चुका है तो जो केसेस है वो तो बढ़ते ही जाएंगे। हो सकता है कि हमें कोरोना वायरस के साथ रहना सीखना पड़े, पर मैं यही चाहता हूँ कि सरकार अगर इस तरह का डिसीजन ले तो प्लीज़ बच्चों को इन्वॉल्व करके और बच्चों से पूछ के एक बार डिसीजन ले, क्योंकि बहुत सारे लोगों की जो सिचुएशन है वह बहुत ही नाजुक है इस टाइम पे। कई सारे लोग तो अभी रेड जोन में बैठे हुए हैं, कई सारे लोगों के पास ट्रांसपोर्टेशन की भी सुविधा नहीं है, मतलब कि कैब्स और जो ऑटोज़ होते हैं, बसेस होती है, रेलवे स्टेशन होते हैं, रेल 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 जो चलती है, तो ये सब भी अभी ऑपरेट ऑपरेशन में नहीं है, क्योंकि बहुत सारे जो ट्रांसपोर्ट्स है वो अभी भी ऑफ है कई जगह पे। तो किस तरह से व्यवस्था करने वाली सरकार इस पर बच्चों को क्लियर करे। और यहीं पे मैं अपना वीडियो एंड करना चाहता हूँ। Thank you very much. Thank.